आप सभी का स्वागत है 20 जुलाई का इतिहास विज्यान अन्वेशवर दिवस जिसे चत्मा दिवस भी कहा जाता है हर साल 20 जुलाई को मनाया जाता है 1969 में इसी दिन अपोलो 11 नामक एक अभियान में नील अर्मस्ट्रॉंग और एडविन एल्डिन चत्मा की सतय पर उदरने वाले पहले इंसान बने थे महान विजेता सिकंदर का जन्म 20 जुलाई 356 इसापूर्व को हुआ था 20 जुलाई 2001 जन्यर्ण परवेश मुशरव पाकिस्तान के राश्चपती बने भारतिय प्यापारी लश्मन राओ किर्लोसकर का जन्म 1889 को आज ही के दिन हुआ था उन्होंने किर्लोसकर समों की स्थापना के थी हिंदी फिल्मों के प्रशित अपनिता राजिंद्र कुमार का जन्म 20 जुलाई 1929 को हुआ था भारतिय सिनेमा के प्रशित तथा पतिबाशाली अपनिता नशीरुदीन शाह का जन्म 20 जुलाई 1950 को हुआ था प्रशित भारती शास्त्री संगीतकार तथा तबलाबादक सामता प्रशाद का जन्म 20 जुलाई 1921 में हुआ था भारत के प्रशित करांतिकारी बटुकेश्वर्दत का निधन 20 जुलाई 1965 को हुआ था प्रिटिस सरकार द्वारा पप्लिक सेप्टी बिल के विरोध में भागत सिंग और बटुकेश्वर्दत ने 8 अप्रेल 1929 को सेंट्रल असेम्बली में बम फेगे 12 जुन 1929 को इन दोनों को अजीवन कारावास की सजा सुनाई गई बटुकेश्वर्दत ने इंकलाब जिन्दाबाद का नारा लगाया माशर आर्ट अंदोलन संस्थापक प्रूसली का निधन 20 जुलाई 1973 में हुआ था भारत की पहली नायाधीस अन्नाचांडी का निधन 1906 में हुआ वेशन 1937 में एक जिला अदालत में भारत में पहली नायाधीस बनी थी